नमस्कार दोस्तों, Big Bull marketing में आपका स्वागत है। सो गाइस, वीडियो शुरू करने से पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। धन्यवाद। सो गाइस, आज हम डिस्कस करेंगे HFCL के बारे में, इस शेयर से रिलेटेड क्या लेटेस्ट न्यूज़ आ रही है गाइस और कंपनी का क्वार्टर रिजल्ट कैसा रहा, सारा हम आपके लिए क्लियर कर देंगे। और क्या आपको इस शेयर में निवेश करना चाहिए या नहीं, और इसका आने वाले टाइम में आपको क्या टारगेट देखने को मिल सकता है, कहाँ इस शेयर का सपोर्ट बन सकता है और कहाँ पे रेजिस्टेंस, सारा हम आपके लिए क्लियर कर देंगे। सो गाइस, वीडियो एंड तक जरूर देखिएगा। सो गाइस, पहले कंपनी के फंडामेंटल्स के बारे में बात की जाए तो कंपनी का स्टॉक ना ही ज़्यादा ओवरबॉट जोन में है और ना ही एएसएम की किसी रेड फ्लैग लिस्ट में। गाइस, कंपनी की जो annual growth rate, profit generation, revenue growth rate, cash flow statement, income flow statement जो है पॉजिटिव में। गाइस, कंपनी की डेप्ट टू इक्विटी, आरओई और अर्निंग पर शेयर भी ठीक है गाइस। सो गाइस, अभी जो है लेटेस्ट न्यूज़ कंपनी से रिलेटेड ये आ रही है कि कंपनी ने जो है अपना Q1 का जो है रिजल्ट डिक्लेयर किया, जिसमें कंपनी को 84 करोड़ का जो है Profit हुआ है गाइस, लेकिन कंपनी का जो रेवेन्यू है वो 4% गिरा है, जो एक नेगेटिव न्यूज़ है गाइस इस शेयर के लिए। तो गाइस, अब जिस हिसाब से इसकी वैल्यूएशन के बारे में बात की जाए और कंपनी के Profit जनरेशन के बारे में बात की जाए तो कंपनी का स्टॉक जो है वो इस वैल्यूएशन में थोड़ा अब ओवर प्राइस लग रहा है, क्योंकि कंपनी उतना अच्छा क्वार्टरली रिजल्ट डिक्लेयर नहीं कर पाई। लेकिन एक पॉजिटिव न्यूज़ गाइस कंपनी के शेयर के लिए ये है कि कंपनी के वहाँ जो है बड़े-बड़े ऑर्डर के जो है आ चुके हैं, जिससे आने वाले टाइम में जो है कंपनी की रेवेन्यू ग्रोथ रेट और Profit जनरेशन है जो है आने वाले टाइम में इंप्रूव हो सकती है, जो एक पॉजिटिव न्यूज़ है गाइस शेयर के लिए। तो मैं आपको यही सलाह दूंगा गाइस, अभी जो शॉर्ट टर्म में आपको इसमें एक पेन देखने को मिल सकता है, एक कंसोलिडेशन फेज देखने को मिल सकता है। आपको इस शेयर में 3-4 साल का एक पॉइंट ऑफ व्यू लेके चलना पड़ेगा गाइस, क्योंकि अभी कंपनी जो है अपने फाइनेंशियल्स को जो है ठीक कर रही है, तो कंपनी को अभी थोड़ा टाइम लगेगा गाइस। और कंपनी अभी जिस वैल्यूएशन पे वो बिल्कुल फेयर वैल्यूएशन है, थोड़ी ओवर प्राइस्ड लग रही है हमको। तो आप अभी जो है इस शेयर में अगर पोजीशंस बनाना चाहते हैं, इस लेवल पे भी थोड़ी पोजीशंस बनाइए। कंपनी का अगला Q1 का जो Q2 का जो सॉरी रिजल्ट आएगा उस पर अब हम डिसाइड करेंगे कि आपको इसमें कैसी कॉल लेनी है। तो आप कंपनी पे जो है अगर अभी पोजीशन बनाने की सोच रहे हैं तो गाइज आपको पेशेंस रखना पड़ेगा, आपको एक थोड़ा लॉन्ग पॉइंट ऑफ व्यू लेके इस शेयर में जो है अपनी पोजीशंस को होल्ड करना पड़ेगा। तो मैं आपको यही सलाह दूंगा, आप जो है इस शेयर पे as a long term investor जो है पोजीशन बनाने की सोचिए, 3-4 साल का पॉइंट ऑफ व्यू लेके चलिए। लेकिन अगर आप इसमें 6-7 साल महीने का सॉरी पॉइंट ऑफ व्यू लेके चल रहे थे और इन्वेस्टमेंट करने की सोच रहे थे तो अभी आपके लिए शेयर नहीं बना हुआ है गाइस। अभी इस शेयर में आपको आने वाले टाइम में जो है पेन देखने को मिल सकती है। तो guys, HFCL company fundamentally strong है, लेकिन कंपनी का एबिटा उतना सही नहीं है गाइस, और कंपनी की जो आरएसआई इंडिकेटर वो भी एक वीक सेंटीमेंट जो है शो कर रहे हैं। तो गाइस हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, धन्यवाद।